नमस्कार, मैं Dr. Sukha Ram, सहायक आचार्य इतिहास, राजकीय डूंगर महाविद्यालय बीकानेर। छात्रों, आज हमारा टॉपिक है जैन साहित्य। जैसा कि हमने पूर्व के वीडियो में बताया कि भारतीय इतिहास लेखन के लिए विभिन्न स्रोतों की आवश्यकता पड़ती है या हम विभिन्न स्रोतों के माध्यम से इतिहास की रचना करते हैं, उसी संदर्भ में साहित्य जो समकालीन समय में और उसके बाद में जो लिखा गया है, उस साहित्य का भी ऐतिहासिक स्रोतों के रूप में अपना एक इम्पोर्टेंट रोल है। और उसी साहित्य के संदर्भ में आज हम जैन साहित्य की बात करेंगे। तो आज हमारा जैसा कि टॉपिक है कि जैन साहित्य। जैन साहित्य बहुत प्राचीन काल से महावीर और उससे पूर्व के जो तेईस तीर्थंकर हुए थे उस काल से लेकर के वर्तमान समय तक जैन ऋषियों और मुनियों के द्वारा लिखा गया है। और प्राचीन काल या प्राचीन भारतीय इतिहास को जानने में ये एक महत्वपूर्ण अपना योगदान प्रदान करता है। जैन साहित्य का जो प्राचीनतम भाग है या प्राचीनतम जैन साहित्य है उसको आगम कहा जाता है। आगम का अर्थ होता है पवित्र। श्वेतांबर परंपरा के अनुसार आगम साहित्य को माना जाता है, लेकिन दिगंबर इसे नहीं मानते। आगम साहित्य के अंतर्गत जो साहित्य आता है उसको आप नोट कर लें। आगम साहित्य में बारह अंग, बारह उपांग, दस प्रकीर्ण, छह छेदी सूत्र, चार मूल सूत्र, पांच अनुयोग द्वार और एक नंदी सूत्र। ये पूरा पैकेज है। इन सबको मिला करके और सामूहिक रूप से इनको आगम साहित्य कहा जाता है। अंग क्या है? अंग इसका भाग है, इसमें भगवती सूत्र है जो महावीर और उसके समकालीन राजाओं और सोलह महाजनपदों का उल्लेख भगवती सूत्र में मिलता है। दिगंबर चूंकि हमने पहले बताया कि इसे नहीं मानते, वे चौदह पर्वों में विश्वास करते हैं जो कि नष्ट हो गए थे, लेकिन भद्रबाहु ने इनको वापस और संभूति विजय ने इसकी वापस जो है, भद्रबाहु और संभूति विजय ने इन पर्वों की वापस रचना की थी।
जैन साहित्य के लेखन में जैसा कि हमने बताया कि जैन विद्वानों, जैन मुनियों की बड़ी विशिष्ट भूमिका रही है। ऐसे ही एक जैन विद्वान जिनका नाम है हेमचंद्र सूरी। हेमचंद्र सूरी ने पुस्तक की रचना की जिसका नाम है त्रिषष्टि शलाका पुरुष चरित। त्रिषष्टि शलाका पुरुष चरित लंबा नाम है। इसमें चौबीस तीर्थंकर, बारह चक्रवर्ती, नौ वासुदेव, नौ प्रतिवासुदेव, नौ बलभद्र का वर्णन हुआ है। इनकी संख्या तिरसठ है, जैसा कि नाम है देखो तिरसठ सिक्सटी थ्री, त्रिषष्टि श्लाका पुरुष चरित अतः ये नाम दिया गया है। इसमें चौंतीस हजार श्लोक हैं और दो सौ छिहत्तर श्लोक बाद में इसमें जोड़े गए हैं। अतः इसको परिशिष्ट पर्वन भी कहा जाता है, जो परिशिष्ट के रूप में बाद में इसको ऐड किया गया है, अपेंडिक्स के रूप में 276 श्लोक वाज एडेड। अगले विद्वान हैं जिनका नाम है उद्योतन सूरी। उद्योतन सूरी एक बड़े जैन विद्वान हुए थे। इन्होंने कुवलयमाला नामक ग्रंथ की रचना की थी और ये एक ऐसा ग्रंथ है जिसमें प्राचीन भारत में हूणों के आक्रमण का उल्लेख मिलता है। नेक्स्ट है मेरुतंग। मेरुतंग ने प्रबंध चिंतामणि और विचार श्रेणी। देखिए उद्योतन सूरी और मेरुतंग के बारे में अक्सर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में हर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, कुवलयमाला के लेखक कौन है या मेरुतंग की रचना कौन सी है। तो आप हमेशा ध्यान रखें कि कुवलयमाला उद्योतन सूरी की है और मेरुतंग ने प्रबंध चिंतामणि की रचना की है। इसके अलावा और विद्वान हैं जैन विद्वान, जिसमें यति वृषभ जिस जिनका जिनकी रचना है तिलोय पणत्ती, ये गुप्त संवत 320 एडी का इसमें पता चलता है। और एक है पौमचर्यु, ये रामायण के कथानक को आधार मान करके विमल सूरी ने इसकी रचना की थी। ये पहला जैन ग्रंथ है, जैन ग्रंथ है जो प्राकृत भाषा के अंदर लिखा गया है। तो इस प्रकार ये कुछ जैन विद्वानों और जैन साहित्य और जैन ग्रंथों के बारे में हमने बात की थी, जो कि हमारे लिए ऐतिहासिक रूप से बहुत इम्पोर्टेंट है। और चूँकि इनका वर्णन हम जब जब प्राचीन भारतीय इतिहास पढ़ेंगे तो संदर्भ के रूप में हमारे ये आता रहेगा, इसलिए ये सारी चीज़ें जानना हमारे लिए आवश्यक थी। Thank you.